तो आज का टॉपिक है हमारा फिर्स्ट एट का टॉपिक है ट्रांसपोर्टेशन ओफ इंजर्ड ट्रांसपोर्टेशन ओफ इंजर्ड तो इसका मतलब है कि पेशेंट को एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाना या फिर किसी इंजर्ड पर्सन को इंजर्ड पर्सन मेंज किसी को चोट लगी है या फिर किसी पेशन की सरजरी हुई है उसे मान लेजिए कि उसे ओप्रेशन थेटर से उसे वार्ड में शिफ्ट करना या फिर उसके परसनल रूम में शिफ्ट करना तो यह कहा है एक जगह से दूसरी जगहें लेकर के जाना यानि कि उसको ट्रांस्पोर्ट करना एक जगहें से दूसरी जगहें तो ये भी एक फर्स्ट एड का एक टेकनीक है ये भी एक medical aid है एड है तो इसमें आजाता है principle of transportation तो transportation के principle क्या क्या होते है फर्स पॉइंट इसमें provide emergency care to the patient before shifting यानि कि patient को emergency care दिख जाती है shifting करने से पहले second point है do complete examination of body body की अच्छे से examination करनी है then splint any fracture if found और splint करना है अगर कोई किसी भी तरह का fracture अगर दिखाई देता है तो then fourth है control the bleeding by applying the pressure अगर patient bleeding कर रहा है और तो जहां से bleeding हो रही है उसको उस जगह को control करना है pressure देकर कि उसको दबाना है ताकि और जादा bleeding ना हो patient का और जादा loss ना हो then fifth है handle the patient carefully but not unnecessarily हैनि कि patient को अच्छे से इसको handle करना है carely handle करना है but इतना भी नहीं करना है कि उसको इतनी ज़रूरत ना हो care करने की तो according to patient यह depend करते है कि patient को उसके help के कितनी requirement है उसके बाद आता है method of transporting the patient इसके बाद methods आ जाते हैं कि कैसे method के तुरू patient को एक जगे से दूसरे जगे ट्रांस्पूर्ट किया पा रहा है समझ पा रहा है हर एक चीज़ को तो उसको procedure को explain करना है यानि कि जो फर्स्ट एडर है वो सारे procedure को explain करना है then make the patient stand with yourself on unaffected side of the patient यानि कि patient को अपने उसको stand करने यान कि उसको patient को खड़ा कर देना है और उसे इस weight से खड़ा करना है जहां से उसको चोट ना लगी हो या फिर उसे किसी पर रहे कोई injury ना हो या फिर pain ना हो then ask the patient to walk then उसको जैसे की diagram में दिखाया गया है कैसे patient को फर्स्ट एडर ने carry किया है और फिर उसके बाद patient को चलने के लिए बोलना है then when the weight is to be put on patient affected limb bear weight on your own body and sport है यानि कि patient injured है वो खुद अपना weight जो है carry नहीं कर पा रहा है तो उसको help करनी है जैसे की diagram में दिया हुआ है कि उसने patient के जो बाजू है उसको अपने shoulder पर carry कर लिया यान कि उसके weight को उसने खुद carry कर लिया और उसको चलने के लिए बोल र is used in the patient who are unconscious it can even be used to shift patient to some far places तो ये वाली जो technique है ये उन patient के लिए यूज के जाएगी जो unconscious है यानि कि जो होश में नहीं होते हैं यानि कि कोई response नहीं कर रहे हैं तो और ये technique किसी patient को किसी दूर जगाया पर यानि कि उसका जहां पर hospital हो या फिर उसका room हो काफी दूर है और उसक procedure क्या होगा इसका make the patient is nearly position यानि कि patient को knee position में लेकर के आना है then now the first header put his hand under patient's arm pit to support him अब first header क्या गरेगा अपने hands को patient के shoulder के पास लेकर के जाएगा और उसको एक support देगा bring your right hand between patient thighs और उसके जो जैसे की diagram में दिखाया गया है कि उसने क्या करना है patient ने patient के thighs की between अपना hand place कर देना है और उसको support देते हुए उसको carry करना है lift करना है then after standing and stabilizing patient on your shoulder hold left hand on the patient with your right hand and start walking carrying जाने कि उसको अपनी pit के ऊपर उसको stable कर देना है और उसके जो और left hand जो है वो patient की तरफ होना चाहिए और उसको carry करते हुए ताकि पीछे से उसको support मिल सके और फिर walk करकर के उसको ले करके जाना है उसके बाद आ जाता है piggyback carry जैसे की diagram दिया हुआ इसमें कि कैसे उसने उसको piggyback carry करके एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया है in this method of the carrying patient to some distance who have fracture of limbs यानि कि यह procedure तब दे जाता है अगर patient के limbs में किसी तरह का कोई fracture आ गया हो यानि कि वो walk नहीं कर पा रहा है तो उसे piggyback carry करके एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाया जा सकता है procedure में इसमें explain the method to the patient यानि कि patient जो है इस position में क्या होगा conscious patient होगा और उसको method को पूरा explain करना है second point is stand in the front of casualty facing him यानि कि patient के सामने खड़े हो जाना यानि कि face to face खड़े हो जाना है then after making casualty erect back the casualty यानि कि first order क्या करेगा patient के पास जाकर वहां से उसको back back अपनी देखर के उसको carry करेगा put victim arm on your shoulder और उसके जो arms है बाजू है वो first order अपनी shoulder पर लेगा lift the casualty up support the lower limb on the casualty by holding it with your both hands उसके बाद वो casualty को up करेगा यानिकि उसको support देते हुए अपने जो back पर है उसको carry कर लेगा और उसको अपने बोग दोनों हाथों से उसको hold करेगा और उसको transport कर देगा एक जगह से दूसरी जगह पर इसके बाद next method आता है इसमें cardal carry this method is also useful to carry patient to the long distance even when there is no rescuer तो इस position का कब यानि कि इस method का कब यूज किया जाएगा जब किसी long distance के लिए patient को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना हो या फिर कोई आसपोस कोई rescuer उनको नहीं दिखाई दे रहा हो तो procedure में क्या आएगा इसमें in this one carries the casualty on his arm as if we carry a baby यानि कि इसको इसमें क्या होगा कि patient को इस तरह से carry करना है जैसे कि एक baby को carry किया जाता है यानि कि उनको अपने arms पर carry करना है इस method cannot be practiced for heavy patient लेकिन ये method heavy patient के लिए जिन patients का weight जादा होते है उन पर ये method नहीं अपनाना है जैसे कि diagram में दिखाए गया है इन्होंने देखिए इन्होंने कैसे अपने हाथों पर बाजू पर कैसे patient को carry किया हुआ है उसके बाद आता है drag method इस method can be practiced either on the blanket or a strong cloth तो ये method किस पर कैसे practice के जाए या तो कोई blanket या किसी strong cloth के साथ इस procedure को किया जाएगा place the patient in the spine position on a blanket यानि कि patient को blanket के ऊपर सुला देना है spine position में and knee near the head of the patient walk on your knees and drag the patient उसके बाद आता है two rescuer assist अगर दो rescuer यानि कि जो first adder है दो first adder किसी patient के help कर रहे है then four handed seat method in this method the two rescuer use their hand to make a seat on which the victim sit तो इसमें क्या करें कि एक patient जो है वो किसी seat पर बैठा या फिर chair पर बैठा है तो इसमें two first adder है यानि कि two rescuer है तो वो अपने चार हाथों से मिलकर करके उसको seat के साथ ही victim को एक जगह से दूसरी जगह पर वो पहुंचा देते हैं procedure क्या होगा इसमें two of the rescuer face each other kneeling on knee तो इसमें क्या है दोनों rescuer एक दूसरी को face करते हुए अपने knee को bend करके position लेते हुए patient को carry करेंगे both the rescuers stretch their hand in front और अपने दोनों हथों को क्या करेंगे वो stretch करेंगे front पर then each rescuer hold his right wrist by left hand and with the right hand he hold other rescuer left wrist तो यहाँ पर rescuer क्या करेंगे उनकी जो right wrist है वो अपने left hand से hold करेंगे and right hand right hand से दूसरी rescuer की left wrist को वो hold करेंगे तो एक तरह से क्या है उन्होंने एक chain बना ली है a seat is then created for the victim to sit और एक तरह से उन्होंने एक seat बना ली है उन्होंने दोनोंने एक दूसरे की wrist पकड़ कर जो है एक chair बना ली chair type seat type बना लिया है उस पर victim को बिठा करके उसे एक जगह से दूसरी जगह है वो ले जाते है 95th point is में that rescuer then stand up and walk slowly with the patient sitting on that seat और इसके बाद rescuer क्या करेंगे patient को धीरे धीरे थोड़ा सा walk करवा करके उसको seat पर बिठाएंगे और उसको ले जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर जैसे की diagram में दिखाया हुआ है इन्होंने कैसे patient के लिए एक seat बनाई है यहां से देखिए यहां पर एक rescuer ने दूसरी rescuer की wrist को होल्ड किया और एक bag से जो कि अभी diagram में नहीं दिखाया है लेकिन bag से आप देख सकते हैं कि उन्होंने दूसरे rescuer की wrist को होल्ड करके एक तरह से seat बनाई और patient को उसको पर बिठाया और उसे ट्रांस्पोर्ट किया देन उसके बाद आता है त्री rescuers अगर तीन rescuers आ जाते हैं तो महां पर कैसे procedure किया जा सकता है तो यह भी वैसे ही रहेगा जैसे कि two rescuers कर रहे थे तो लेकिन यहां पर थोड़ा सा अगर एक और rescuers आ गया है तो उसकी bag को support करते हुए पेशेंट को carry करना easy हो जाता है procedure क्या होगा इसमें both rescuers knee on the position and facing each other इसमें भी इसमें क्या होगा कि जो rescuers है वो भी एक दूसरे को face करेंगे first rescuer with his right hand hold his own left forearm and with his own left arm is grasp the left arm of the other rescuer तो आप यह diagram देखिए अगर three rescuers हैं तो कैसे इन्होंने इसका जो है एक तरह से एक chain बनाई है अपने उन्होंने hand जो है wrist जो है patient के कमर में डाल दिया है और एक तरह से patient के लिए seat ready हो गई है और patient को ऐसी position में ले जाकर कि उसके एक जगह से दूसरे जगह पर वो ट्रांसपर्ट कर देते हैं तो आप एक और डियाग्राम देख सकते हैं इसमें भी ऐसे patient को carry किया गया है three rescuers है इन्होंने इस method से in this method three of the victim kneel at their own knee यहां पर यहां पर इन नी पर बैटे थे वह यहां पर वो stand होकर के patient को carry करके seat बना के patient के carry किया है देन रस्क्यूर फ़स्ट नी नियर दा हैट एंड साइड ऑफ द बैड यान कि उसके जुनी है उसके patient की जो फर्स रस्क्यूर है वह बैट पर रख देगा patient के नी को पैड़ पर रख देगा जैन सेकेंड रस्क्यूर नीर दा ही और वह जो हीप के पास में है जो रस्क्यूर वह दीरे से हीप की साइड जो है शिफ्ट कर देगा patient की ओधर जो है वह फूट और साइड तो ऐसे से दीरे दीरे एक पोर्शन करते वह वह patient को बैड पर शिफ्ट कर देते हैं